यूपी को दहलाने की साजिश, नेपाल सीमा से आतंकियों की एंट्री, करने वाले थे बड़ा धमाका, ATS ने मौके से दबोचा। नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV uttar pradesh की स्पेशल स्टोरी और मैं हूं आपके साथ रोहित कुमार। देश में लोकसभा का चुनाव है और जांच एजेंसियां इसी कोशिश में है कि पूरा चुनाव शांतिपूर्वक ढंग से संपन्न हो जाए, लेकिन आतंकियों की मंशा कुछ और है। वे नहीं चाहते कि देश में शांति बनी रहे, जिसको लेकर लगातार प्रयास में लगे रहते हैं। भारत में लोकसभा चुनाव एक बहुत बड़ा आयोजन है। देश की 140 करोड़ जनता इसमें भाग लेती है, जिसका फायदा आतंकी संगठन उठाना चाहते हैं। इसी के मद्देनजर तीन आतंकी नेपाल के रास्ते भारत में एंट्री लेने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन Hizbul Mujahideen के तीनों आतंकियों को ATS ने धर दबोचा है। इनमें से दो पाकिस्तानी नागरिक हैं और एक कश्मीर का बताया जा रहा है। फिलहाल यूपी ATS तीनों को हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है। जानकारी के लिए बता दें कि इन तीनों को उत्तर प्रदेश के महाराजगंज जिले की नेपाल सीमा से पकड़ा गया है। तीनों एक बस में सवार होकर नेपाल से भारत में घुसने की कोशिश कर रहे थे, तभी जांच के दौरान सुरक्षा एजेंसियों ने उन्हें धर दबोचा और यूपी ATS के हवाले कर दिया। जानकारी के मुताबिक इन आतंकियों को ISI ने भारत में आतंकी वारदातों को अंजाम देने के लिए भेजा था। फिलहाल इन तीनों की पहचान सामने आ चुकी है। इसमें से पहला मोहम्मद अल्ताफ है, जो रावलपिंडी पाकिस्तान का रहने वाला है, तो दूसरा सैयद गजनफर, जो इस्लामाबाद का रहने वाला है। वहीं तीसरे आतंकी की बात करें तो उसका संबंध कश्मीर से है, जिसकी पहचान नासिर अली के रूप में हुई है। यूपी ATS ने बताया है कि इन आतंकियों के आने की खुफिया सूचना मिली थी, जिसके बाद ATS ने नेपाल बॉर्डर पर सुरक्षा एजेंसियों के साथ मिलकर उन्हें पकड़ने की तैयारी की और एक बस से तीनों को गिरफ्तार कर लिया। ये आतंकवादी पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI की मदद से भारत में आतंकी वारदातों को अंजाम देने की योजना बनाकर आए थे। ATS की आईजी नीलाब्जा चौधरी ने बताया है कि ATS को एक इंटेलिजेंस इनपुट मिली थी कि कुछ पाकिस्तानी नेपाल बॉर्डर के रास्ते भारत में घुसपैठ की कोशिश में हैं, जिनकी मदद पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी ISI कर रही है। इन्होंने ISI की मदद से हिजबुल के ट्रेनिंग कैंप में हथियारों की ट्रेनिंग ली है और अब भारत में आतंकी वारदातों को अंजाम देने के लिए तैयार हैं। इसी सूचना के आधार पर यूपी ATS की गोरखपुर यूनिट ने इलेक्ट्रॉनिक और जमीनी सर्विलांस के माध्यम से ऑपरेशन चलाया और सोनौली बॉर्डर के पास फरेंदा नामक गांव से दो पाकिस्तानी आतंकियों और उनके एक कश्मीरी सहायक को गिरफ्तार कर लिया।
ATS ने चलाया तलाशी अभियान। सूचना के बाद ATS ने इलाकों में तलाशी अभियान शुरू कर दी। जगह-जगह छापेमारी की जा रही थी। ATS की गोरखपुर टीम ने सर्विलांस शुरू किया और यह जानकारी सामने आई कि दो पाकिस्तानी व्यक्ति भारत नेपाल सीमा के तटवर्ती गांव शेख फरेंदा होते हुए एक अनजान रास्ते से भारत में प्रवेश करने वाले हैं। जानकारी के बाद ATS एक्टिव हो गई और तीनों को मौके से दबोच लिया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मोहम्मद अल्ताफ हिजबुल के मुजफ्फराबाद कैंप में ट्रेनिंग ले चुका है और वो नेपाल में बैठे हिजबुल के हैंडलर के संपर्क में था। हैंडलर ने ही अल्ताफ को नेपाल के रास्ते भारत पहुंचने का निर्देश दिया था। नेपाल के ISI हैंडलर ने ही अल्ताफ के साथ सैयद गजनफर को फर्जी आधार कार्ड और अन्य दस्तावेज उपलब्ध करवाए गए थे, जिसकी मदद से तीनों भारत आए थे। आतंकी ने खोले कई राज। गिरफ्तार अल्ताफ ने पूछताछ में बताया कि वह कारगिल युद्ध के बाद वह Hizbul Mujahideen के एक मिलिटेंट के साथ जिहाद की ट्रेनिंग के लिए पाकिस्तान चला गया था। वह हमेशा से ही चाहता था कि कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा बने। पाकिस्तान पहुंचकर ISI के निर्देशन में Hizbul Mujahideen के मुजफ्फराबाद कैंप में उसने जिहादी प्रशिक्षण लिया था। अल्ताफ ने यह भी बताया कि पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी ISI कश्मीर स्थित आतंकी संगठन Hizbul Mujahideen के साथ मिलकर भारत में आतंक फैलाने के उद्देश्य से भारतीय लोगों को अपने साथ जोड़ रही है। आतंकियों का हुआ ब्रेन वॉश। अल्ताफ ने आगे बताया कि वह Hizbul Mujahideen का साहित्य पढ़कर और जिहादी संगठनों के अमीर उस्तादों की तकरीरों को सुनकर उनसे प्रभावित हुआ था। अल्ताफ ने हिजबुल के कैंप में असलों की ट्रेनिंग की और वह लंबे समय तक कैंप में रहकर वहां के कमांडरों से दिशा निर्देश में काम करता रहा। अल्ताफ को एचएम के मुजाहिदों से हिदायत मिली थी कि वो खुफिया तौर से नेपाल के रास्ते जम्मू कश्मीर पहुंचे, जहां पर उसे आगे के प्लान के बारे में बताया जाएगा। इतना ही नहीं, बीते साल नवंबर के महीने में भी ATS को एक बड़ी सफलता हाथ लगी थी। ATS ने आतंकी संगठन इस्लामिक स्टेट के चार सक्रिय सदस्यों को गिरफ्तार किया था। इनमें से तीन अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के छात्र रह चुके थे। ATS ने अलीगढ़ से 5 नवंबर को IS आतंकी अब्दुल्ला अरसनाल और माज बिन तारिक को गिरफ्तार करने के बाद उनके अन्य सक्रिय साथियों की तलाश शुरू कर दी थी, जिसके बाद इनका सक्रिय साथी वजीहुद्दीन छत्तीसगढ़ से पकड़ा गया था। स्पेशल डीजी प्रशांत कुमार ने बताया था कि IS के आतंकी भदोही निवासी राखीब इमाम अंसारी, संभल निवासी नावेद सिद्दीकी, मोहम्मद नुमान और मोहम्मद नजीम को गिरफ्तार किया गया था। आरोपी राकीब इमाम ने एएमयू से बीटेक और एमटेक किया था। नावेद सिद्दीकी ने बीएससी और नुमान ने बीए की पढ़ाई की थी। नुमान के माध्यम से नजीम एएमयू के IS model से जुड़ा था। इतना ही नहीं, एएमयू के छात्र संगठन स्टूडेंट्स ऑफ अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय से भी इनका गहरा नाता रहा। एडीजी ATS मोहित रगवाल के अनुसार राकीब को अलीगढ़ से तथा नावेद, नुमान और नजीम को संभल से पकड़ा गया था। इनके पकड़े जाने के बाद ATS इनके कुछ अन्य साथियों की भी तलाश में जुट गई थी। जानकारी के अनुसार आरोपी कई युवकों को इंटरनेट मीडिया के माध्यम से जिहाद के लिए उकसाने के साथ ही उन्हें गोपनीय स्थानों पर आतंकी प्रशिक्षण दिलाने का काम कर रहे थे। बता दें कि यूपी सहित अन्य राज्यों में बड़ी आतंकी घटनाओं का षड्यंत्र रचा जा रहा था। ATS ने अपने मुकदमे में अब्दुल्ला और तारिक के अलावा दिल्ली निवासी शहनवाज, रिजवान अली और अरशद वारसी, अलीगढ़ निवासी वजीउद्दीन, अब्दुल समद मलिक, फैजान बख्तियार, संभल निवासी मोहम्मद नावेद सिद्दीकी, प्रयागराज निवासी रिजवान अशरफ समेत अन्य को आरोपी बनाया था। आरोपियों का नेटवर्क अलीगढ़ के अलावा संभल, प्रयागराज, लखनऊ, रामपुर, कौशाम्बी, सहारनपुर और अन्य जिलों में फैला था। बता दें कि यूपी में जब से रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की चर्चा शुरू हुई थी, तब से ही आतंकियों की नजर भारत पर थी। यूपी ATS ने रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम में गड़बड़ी करने की मंशा से अयोध्या की जासूसी कर रहे तीन संदिग्ध खालिस्तानी आतंकियों को गिरफ्तार किया था। गिरफ्तार किए गए राजस्थान निवासी शंकर लाल दुसाध, अजीत कुमार शर्मा और प्रदीप पुनिया प्रतिबंधित खालिस्तानी संगठन सिख फॉर जस्टिस के मुखिया गुरपतवंत सिंह पन्नू का करीबी बताया गया। उनको हिरासत में लिए जाने के बाद से ही पन्नू ने उत्तर प्रदेश में विभिन्न लोगों को फोन कर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को धमकी देने का वीडियो भी जारी किया था। यूपी ATS के डीजी प्रशांत कुमार ने बताया था कि इलेक्ट्रॉनिक सर्विलांस और चेकिंग के दौरान सफेद रंग की एक स्कॉर्पियो पकड़ी गई थी। स्कॉर्पियो सवार तीनों युवक जब त्रिमूर्ति होटल जाने लगे तो पुलिस ने उन्हें हिरासत में लेकर पूछताछ की। इसके बाद पता चला कि शंकर लाल दुसाध के खिलाफ वर्ष 2007 से 2014 तक कुल सात मुकदमे दर्ज हैं। उसे वर्ष 2016 में ही गिरफ्तार किया गया था और वह 2023 यानी कि सात साल तक जेल में रहा। पूछताछ में शंकर लाल ने कबूला था कि वह गैंगस्टर राजेंद्र जाट का करीबी रहा है। विदेश में रहने वाली खालिस्तानी संगठन हरमिंदर सिंह ने उसे निर्देश दिया था कि गुरपतवंत सिंह पन्नू ने उसे अयोध्या जाकर रेकी करने और कुछ महत्वपूर्ण स्थानों की फोटो और नक्शा भेजने को कहा था। साथ ही पन्नू ने कहा था कि वह अयोध्या में रुके और वहां उसके अगले आदेश का इंतजार करे। जैसा पन्नू निर्देश दे वैसा ही घटना को अंजाम दिया जाना है, इसलिए वे लोग जीप पर श्री राम का झंडा लगाकर रेकी कर रहे थे। पन्नू ने आगे कहा कि वारदात को अंजाम देने के लिए अयोध्या से ही उन्हें सामग्री उपलब्ध कराई जाएगी। यूपी ATS के मुताबिक शंकर और उसके साथियों की गिरफ्तारी के बाद से ही कनाडा में बैठे पन्नू ने ऑडियो जारी करना शुरू कर दिया था। इसमें तरह तरह से मीडिया कर्मियों को फोन कर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को जान से मारने की धमकी दी गई थी। साथ ही यह भी कहा गया कि अयोध्या से तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया है, इसके गंभीर अंजाम भुगतने होंगे। शंकर ने भी पूछताछ में कबूला है कि वह पन्नू के लिए काम कर रहा था। इसके बाद ATS ने तीनों के साथ ही पन्नू के खिलाफ यूपी ATS थाने में धोखाधड़ी, कूटरचित दस्तावेज बनाने, साजिश करने और देशद्रोह की धाराओं में एफआईआर दर्ज किया था। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।